वेले अगरे बहुत आपके पार और जो नहीं भी इनकर वे इंडर रेंज रोवर के अंडर यह रहने विलार विलार के साथ ही शूरू करेंगे बात मैं कि बहुत जादा धूप है बाहर अबी सबसे पहले कार को स्टार्ट कर लेते कैस्ट प्रफ़ गाड़ी को मिने काफी मसा मेटर मिलाता है काफी सारी चीज़े मिल जाती है तो आज की वीडियो में बेसिकली मैं मोटा मोटा आप लोग को एक वरल ऊपर का रिव्यू देने वाला उतना डेप्थ नहीं देंगे लेकिन हां भाई रेंज रोवर की नाम ही काफी है सबसे पहले एक प्यारा समनों को यहां पर एक इंटीर मिलाता है विथ लेधराइट सीट तो काफी सारे लेधर के यूज के साथ एंड काफी प्यारा कलर कम इलाता अपको इस गाड़ी के साथ और यहां पर कुछ इस तरी किसा फुली डिजिटल स्क्रीन मिलाता है काफी स्क्रेन मिलदा यहां पर डाज्बोट कुछ इस तरीका की साथ के साथ यहां पर आपको ब्लाक इंटीर मिल जाता है काफी प्रीमियम अटश के सा themselves and यहां पे काफी सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं और पूरा ही लेधर टच में मिलता है यहां पर हम लोग को एसी वेंट्स मिल जाते हैं और स्टेरिंग पर हम लोग देखें तो काफी सारे मांट्स भी मिल जाते हैं स्टेरिंग के कंट्रोल headlight के कंट्रोल एंड उसी की साथ यहां पर मैपर के कंट्रोल मिल जाते हैं इसके M.I.D में भाई काफी कुछ देखने को मिल जाते हैं आप चाहो तो यहां ड्राइब मोड वगएरा सबकुछ सिलेक कर सकते हो यह देखो यहां से चाहना तो बहुत सेठे करना घृट तुछ टेंव की तरफा। यह नहीं सुनी पցछ सबस्क्राइब कर शोड़ने टिस्प्लेयर कर सकते ждell to अपनी डिस्प्लीो खुद के शैट कर सकते और यहांं पे काफी स्क्रीन मिल जाता है जिसमें काफी कुछ देखने को में अगर मौड पर में तो यह 4W का रहे हैं आटो ब्रेक होल ऑटो स्टाप स्टा डायनेमिक स्टेबलिटी कंट्रोल मिल जाता है मुलब काफी कुछ मिल जाता है इस कार चार के बाए बात बात करें यह जितने से पर बात करें स 충ू chemotherapy यहां पर आपको मैंने मह प्रुट आप करने यहां पर डाइनेमीक भीक्ते सिलेक्ट तो यहां बात काफी का दर्डाना के यह चाप्ना में यहां पर नॉब मिलता है यहां पर गेर सेलेक्शन के लिए अटमाटिक गेर सिस्टम मिलता है बाकि यहां पर बोटल होल्डर कप बोल सकते हो और यह कुछ इस तरीके की रहने वाली इस कार की काफी प्यारी सी की मिल दाती है और रेंज रूबर का एक चोटा सा एस्ट्रे मिल दाता है साथ के साथ यहां पर गलॉब बोक्स को पेंड करूंगा यह देखो यहां पर कुछ कुछ समान रखा हुआ है यहां पर चार्जिंग सॉकेट जरूर मिल दाता भाई अधे टाले और बाकि यहां पर एक बार मैं 經 weak password मिल जाता है और यहां पर यहां पर समेज मिल जाता है साहथ के साथ और भी काफी सारे अबर automate और यह को यहँ रहूंगा कि यह देखो मेराइं यहां पर पैनाडामिक सुनरूफ देखने को मिल जालता है सिंगल गलास मिलता है आपको इस कार में बट एक चीज है ना कि इससमें आपको ना अपन होते बाई क्योंकि इतना वाई सब्सक्रस अब्लास अच्छा मिलता तो यह ऊपन होता सिर्फ आप इसका मतलब पूरा मतलब इसके लिए ऐसा कुछ है बाकि यहां पर लोगों काफी अच्छा मिल आता है ब्लैक टोन मिल जाता है यहां पर कुछ इस तरीके से टच देखने को मिल जाता है सबसरेशी कि यहां पर है कि आतो उन मिल जाता है। इसमें अपने को मिल दाता है मेरेडियन के स्पीकर सिस्टम मिल दाते हैं एक बार मैं इसको रिवर्स पे डालता हूँ भाई डी पे चलीगे रिवर्स पे टालने के बाद यहाँ पर 360 के कैमरा मिल दाता है पता नहीं बैक गेर काम कर रही है यह देखो बाई साब कुछ इस तर तो भाई यही फायदा और कितनी प्रेस पर डाल देंगे तो गाड़ी पार्किंग पर चली जाएगी और बाकि इसमें आपको में सिस्टेम मिल जाता है टॉप स्पीड की बात करें तो किलोमेटर स्पा आवा के टॉप स्पीड है जो कि बहुत जल्दी कार अचीव कर लेती है मोटा मोटा अगर पीछे देखे तो यहां पर कुछ इस तरीके साइसो फिक्सी का उप्सन मिल लाता है और पीछे अच्छा का सा कमफ़र्ट मिल लाता और मुजिक सिस्टम की तो फिर भाई यह कुछ इस तरीके का डूर मिलता है और यहां पर कुछ इस तरीके का लुक आपको इस कार के साथ मिल जाता है भाई साफ रेंज रोवर की बैजिंग मिलती है ब्लैक कलर का प्यानो फिनिस में यहां पर बंफर ग्रिल और कुछ इस तरीके ग्रिल के साथ यहां पर ब डॉग लाइट नहीं मिलता बट यहां पे संसर दरूर मिल जाता है नीचे हम लोगों को 2 सेंसर मिल देखने को मिल जाता है दो एको दो वाइपर मिलेट एक और वाटे कैमरा अगरे आथ का और शोजिते ज vård यहां पर यहां पर लैंड रोवर का हम लोग को बैजिंग मिल जाता है और इसके टायर साइस के बारे में हम लोग बात कर लें पंपचास आर बीस का यानि 20 इंचेस के लाई विल मिल जाते है और यह सबसे उनीक फीचर है इसको जब लॉक करोगे ना तो यह अंदर चली जाएगी और एक बार लॉक करोगे तो यह बाहर चली आती है और कुछ इस तरीके का ग्लास एलिया काफी बढ़ा से मिल जाता है ब् लाइं माउंटेट स्टोप लाइट मिल जाता है और यहां पर और काफी तगरा लूक आता भाई इस गाड़ी का यह पर बैक सीट पे चलते हैं इसको एक बाई में आ गया बैक सीट पर यह मैं आ गया रिएर सीट पर और यह काफी तगरा पंफ़र्ट है भाई साब मतलब य भाई हमारे इंडिया के लिए यह सब कार्स मेरे इसाफ से ज्यादा बेटर होती है कि आप इसको आफ रोड भी कर सकते हो और साथ के साथ रोड पर मस्त भगा सकते हो और बूट-स्पेस के अगर बात करें तो काफी अच्य खास आप बूट-स्पेस भी मिल लाता है इतना सारा के बाद confidence level एक अलग ही आ जाता है भाई साथ यहां पर मज़ा ले रहा है पावर सीट के और एक बार गारी को भाई यहां से साइड करना पर है कि काफी महेंगी गारी है इसको ना वापस से मैं डी पर डालता हूं और इसको सीधा एक बार मैंने प्रेस किया और क्लिक करें इसक ताकि मुझे पता चले कि बैक वाली जो वील है वो कहां तक जा रही है और इसको उसके बाद जा करके फिर भाई साब तो यहां पर मैंने अभी इसका ब्रेक जो है ना रिलीज कर दिया इसका खुद का फीचर देखो गारी हलाकि रियर में ही है अलब रिवर्स में है बट गारी खुद से पीछे नहीं जा रही है क्योंकि सेंसर ने सेंस कर लिए कि पीछे कुछ दिक्कत है तो वापस इसको डी विचर फंक्सक्राइब में अन्युक्त कर लिए सबसे बड़ा इसका खुद का रोला इस गारी में बैट के कहीं निकलो गया जब जाके कहीं इस गारी को पार्क करो गया तो जो फैसलिटी आपको इस और ये चुम्मी इस गार को मतलब मेरा तो बहुत रही है और अगर अग वो इसी भी नॉर्मल कार है तो कहान है बाकि उसको हम लोग चमका चुमका के नया कर देंगे कार उसको प्रोटेक्ट करना है तो आईए हमारे पास पीपीएफ करा है बेस्ट बेस्ट रेट में हो जाएगा स्क्रीन पर नंबर आ रहा होगा कॉल करके यहां पर आप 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 बुक कर सकते हो और आज के लिए बस इतना ही मैं उमीद करते हो कि आज के वीडियो पसंद आय आप लोगों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब कर देना वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना सो मिलते किसी एक नए मज़ेदार वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाय एंटेक है गाईस